प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में सूर्य राशि परिवर्तन को लेकर के आपके सामने उपस्थित हूं। कैसा रहने वाला है अगले एक माह, किन किन राशियों के लिए लाभ और किन को सावधान होने का इशारा अगले एक महीने तक, यानी कि 17 नवंबर 2023 को सूर्यदेव राशि परिवर्तन करके, मतलब तुला राशि से उठ करके वृश्चिक राशि में जा रहे हैं। सूर्य सदैव उत्तरायण में बलवान होते हैं। राशि परिवर्तन के काल को संक्रांति का काल कहा जाता है। उस समय अति बलवान हो जाते हैं और अपने राशि के परिवर्तन से कम से कम 5 दिन पहले वो अगली राशि का प्रभाव देने लगते हैं। मतलब अब जब ये तुला में हैं, 17 नवंबर को इनका राशि परिवर्तन वृश्चिक में होगा, यानी कि ये ग्रह जो सूर्य हैं वो 5 दिन पहले से ही वृश्चिक राशि का फल देने लगेंगे। और ये बड़ी ही गंभीरता और समझने वाली बात है कि 5 दिन इधर और इधर 30 दिन, मतलब पूरा 35 दिन सभी राशियों के लिए कैसा रहने वाला है, ये समझने वाली बात होगी। इस दौरान जो सबसे ज्यादा, मैं आपको ये एक एक राशि पे ना बता करके एक ही बार में बता दूं किन किन राशियों के लिए ये फायदा देने वाले हैं और बड़ा अच्छा फल देने वाले हैं। ये लाभ देने वाले हैं वृषभ राशि वालों को बहुत ज्यादा, मतलब इसका आप उत्तरोत्तर कई गुना लाभ मिल सकता है करियर के लिए, आत्म स्वाभिमान के लिए, महत्वाकांक्षा के लिए, आपके डेली इनकम के लिए, आपके रोजमर्रा के जिंदगी के बड़े ही सुचारू रूप से चलाने के लिए, अनुशासित होने के लिए, संतान, नौकरी, पद, प्रतिष्ठा, सामाजिक उत्थान, आर्थिक पक्ष, सामाजिक पक्ष, राजनीतिक पक्ष और साथ ही साथ व्यक्ति की श्रेष्ठता में उत्तरोत्तर कई गुना वृद्धि अगले 17 नवंबर से लेकर के, और जब तक ये धनु में नहीं जाते हैं तब तक वृषभ राशि वाले, इसके साथ साथ इतने ही संख्या बल की वृद्धि मिथुन राशि वालों को होगी। मतलब मिथुन राशि वालों के लिए, वृषभ राशि वालों के लिए, इतना ही नहीं मीन राशि वालों के लिए भी, और इसके साथ साथ कन्या राशि वालों के लिए, मतलब कन्या, मिथुन, वृषभ और मीन, इसके बाद कुंभ राशि वालों के लिए ये सूर्य का गोचर जो 17 नवंबर 2023 को होने वाला है वो किसी भी तरीके से नहीं, हर तरीके से फायदेमंद रहेगा, चाहे वो आर्थिक पक्ष हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे सामाजिक हो। इस दौरान आप कोर्ट केस कचहरी के मामले से बाहर निकलेंगे, इस दौरान रुके हुए काम निकल करके सामने आ जाते हैं, नया टेंडर मिलता है, नए राजनीतिक दाव पेंच से व्यक्ति को मुक्ति मिलती है, उसके ऋण में से निकलने के लिए उसके पास धन के आगमन की गति बढ़ जाती है, सामाजिक प्रतिष्ठा की वृद्धि होती है, संतान का सुख होता है, करियर में उत्थान होता है, नौकरी की प्राप्ति होगी। इतना ही नहीं, अगर इन राशि मतलब कुंभ, मीन, वृषभ, मिथुन और कन्या वालों के लिए सूर्य का वृश्चिक राशि से गोचर, उनके पराक्रम की वृद्धि, छोटे भाई बहनों का लाभ, बड़े भाई बहनों का लाभ, करियर में उत्थान और कई तरीके से सुख के संकेत लेकर के आने वाले बन रहे हैं। ये अगला 35 दिन बिल्कुल ठीक होगा, 17 नवंबर से जो शुरू होने वाला है। कमजोरी से किनके ऊपर बीते तो ये मकर वालों के लिए भी बहुत अच्छा रहने वाला है। मैं कुंभ के बाद अगर जोड़ूं तो मकर वालों के लिए भी ये गोचर बहुत उत्तम रहेगा, मतलब संतान के पक्ष से, लाभ के पक्ष से, और किसी भी प्रकार के उत्तर जो अभी तक आपको नहीं मिले हैं, चाहे वो प्रेम संबंधों को लेकर के हो, चाहे पराक्रम की वृद्धि को लेकर के हो, चाहे उत्तरोत्तर सफलता मिलने को लेकर के हो, कुंभ, मकर, मीन, वृषभ, मिथुन और कन्या वालों के लिए ये गोचर सूर्य का अति उत्तम रहने वाला है। रोग से छुटकारा मिल सकता है और आर्थिक संपन्नता का दौर आ सकता है। नुकसान किनको हो सकता है? जिनको अपने धर्म को बचा करके रखने की आवश्यकता है, अपने अर्थ को बचा करके रखने की आवश्यकता है, अपने संतान को समय देने की आवश्यकता है, अपने दाम्पत्य को बिल्कुल ही नर्चर करने की आवश्यकता है, अपने प्रभाव को बहुत ही ज्यादा ध्यान रखने, रख करके किसी पे भी आ, आरोपित करने की आवश्यकता है, अपने वाणी, अपने प्रभाव, अपनी महत्वाकांक्षा, अपने स्वाभिमान, इन सब चीजों के साथ किनको बैलेंस करके रखने की आवश्यकता है, तो वो राशि है कर्क, सिंह, तुला, धनु, वृश्चिक थोड़ा क्रोध कर सकते हैं क्योंकि उन पे ही सूर्य और मंगल दोनों का होगा। हालाँकि यहाँ से व्यक्ति को वृश्चिक वालों के लिए बॉस के साथ संपर्क अच्छे रहेंगे और उनकी बात मानी जाएगी, सावधानी और मेहनत के साथ काम करेंगे तो निश्चित रूप से वृश्चिक वालों के लिए भी कुछ न कुछ हद तक देके जाएँगे। पर इस दौरान अतिरेक में कोई भी काम नहीं करना है, अति नहीं करना है, न तो भोजन में, न तो किसी भी तरीके के अपने व्यवहार को बहुत ज्यादा रूखा नहीं बनाना है, बहुत ज्यादा एग्रेशन में नहीं आना है, बहुत ज्यादा उत्पादक नहीं हो जाना है, बहुत ज्यादा सावधानी से कोई भी दवाइयों का इस्तेमाल करना है। ये वृश्चिक वालों के लिए अलग बता रहा हूं, पर सावधान रहना है। सिंह, कर्क, तुला, धनु, इन राशियों को सावधान रहना है, मतलब सिंह, कर्क, तुला और धनु वालों को। धनु वालों को उनका व्यय ज्यादा हो सकता है, बेवजह का परेशान मन जरूर हो सकता है, पेट में परेशानी हो सकती है, हड्डियों का रोग हो सकता है, पाचन तंत्र गड़बड़ हो सकता है। अतिरिक्त व्यय के भार से व्यक्ति को अगले एक महीने तक दबे रहना हो सकता है। इतना ही नहीं, तुला वालों के लिए कई बार उनकी वाणी का प्रभाव कमजोर होगा और कई बार वो अति आत्मविश्वासी हो जाएँगे, इसको कम करना होगा।
सिंह वालों के लिए घर में कलह का वातावरण बनेगा और कई बार उनके घर में कलह के कारण उनके दाम्पत्य में परेशानी होगी, माता को कष्ट हो सकता है, कई बार उनका मन और उनकी निद्रा भंग होगी, मन स्थिर नहीं होगा, चित्त चंचल और अपवित्र बन सकता है। और कर्क वालों के लिए संतान से मतभेद के योग बनेंगे। अगर संतति दूर जाना चाहती है बिल्कुल भेज दीजिए, अगर उसके साथ रह करके आपका मतभेद बढ़ रहा है तो उसको दूर करना ही ज्यादा बढ़िया रहेगा। मतलब ये राशि इनको अपने व्यय पे, घर के माहौल पे, अपने कारोबार पे, अपने व्यवसाय पे, अपनी नौकरी पे, अपने बॉस के साथ संबंधों पे ध्यान देने की होगी। 17 नवंबर से लेकर के जब तक सूर्य का परिवर्तन धनु में नहीं होता है, आगे भी बताऊंगा। अब बात करते हैं कि संक्रांति के काल में किसी भी मंत्र का जपना बड़ा फायदेमंद होता है। तो 17 नवंबर को रात्रि में अगर हो सके तो जग करके, स्नान करके, उसे ही वस्त्र, वैसे ही भीगा हुआ वस्त्र पहन करके भी या नूतन वस्त्र पहन करके थोड़ा अन्न जल कुछ भी छू देना चाहिए और ब्राह्मण को दान दे देना चाहिए। संक्रांति के काल में अगर किसी भी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं तो जप सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर आपके विवाह में रुकावट आ रही है, संतान में रुकावट आ रही है, आर्थिक पक्ष कमजोर हो रहा है, किसी भी प्रकार की परेशानी जीवन में है तो उसके निमित्त उसके देव मंत्र या कोई भी देवता का मंत्र जप सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं आता है तो राम नाम जप सकते हैं, कुछ भी नहीं आता तो नाम महामंत्र जप सकते हैं। इनके जपने से वो मंत्र सिद्ध होता है और ये चतुर्गुणित नहीं कई गुणा होकर के फल देता है। किसी तीर्थ क्षेत्र में जाकर के आप इस संक्रांति को अपने किसी भी कार्य की सिद्धि कर सकते हैं। किसी नदी के तीर्थ के किनारे, नदी के किनारे जाकर के इस मंत्र का जप कर सकते हैं, किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं। संतान गोपाल मंत्र हो या विवाह के लिए कात्यायनी मंत्र हो, कोई भी मंत्र हो, नावारण मंत्र हो, या कोई भी मंत्र पाठ, पूजा पाठ, दान, होम, जप करने का संक्रांति के काल में कई गुना ज्यादा वृद्धि का फल मिलता है। इस दौरान अगर जिनके लिए मैंने अच्छा नहीं बताया, जैसे कर्क, सिंह, तुला और धनु वालों के लिए मैंने अच्छा नहीं बताया है, पर अच्छा बताया है कन्या, मकर, कुंभ, मीन और मेष, वृषभ और मिथुन वालों के लिए अच्छा बताया है। मेष वालों के लिए स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है, वृश्चिक वालों के लिए क्रोध की अधिकता हो सकती है, मेष वालों के लिए कई बार व्यक्ति को आ, उसके पाचन तंत्र, जननांगों से संबंधित समस्या, घुटनों में दर्द, कई बार नाभि का क्षेत्र पर परेशान होता है और इतना ही नहीं, कई बार वो आ, जल्दबाजी में आकर के कोई निर्णय ले सकते हैं। ये मेष राशि वालों के लिए था, उनके लिए उतना ठीक नहीं है। पर बाकी के जितने राशि हैं उसके लिए मैंने बात कही। अगर हो सके तो आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, अगर हो सके तो दान पुण्य करना चाहिए, ओम आदित्याय नमः का जप कर लेना चाहिए। अगर इतना भी ना हो सके तो भगवान सूर्य को साष्टांग प्रणाम अवश्य ही प्रत्येक दिन करना चाहिए।
भगवान के निमित्त अगर हो सके तो लाल चंदन भगवान को अर्पित करना चाहिए। लाल चंदन डाल करके भगवान सूर्य को अर्घ देना चाहिए। इतना ही नहीं, भगवान को पीला पुष्प बड़ा पसंद है, उन्हें पीले पुष्प की माला अर्पित करनी चाहिए। इससे भी ज्यादा भगवान को लाल चंदन की माला बड़ी पसंद है, उन्हें वो अर्पित करना चाहिए। ये सारी चीजें आप अपने शरीर पे भी धारण कर सकते हैं, चाहे मस्तक पे, चाहे नाभि पे, चाहे वक्षस्थल पे। अगर इतना कर लेते हैं तो बहुत उत्तम रहेगा। ये मैंने संपूर्णतया मेष वालों के लिए मैंने आरंभ में नहीं बताया। वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, ये सबको बताया है। मेष वालों के लिए ये स्वास्थ्य पे चिंता करने वाले हो सकते हैं। इतना ही नहीं, कई बार आपका आत्मविश्वास डगमग हो सकता है और कई बार जहां सोचना चाहिए वहां व्यक्ति न सोच करके बेवजह के कामों के कारण अपना आर्थिक और कई बार मानसिक नुकसान कर सकता है। ये न हो, इस वजह से हमें इसका ध्यान रखना होगा। इतनी सारी चीजें मैंने बताई। अगर कोई नया टेंडर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं मकर, कुंभ, मीन, वृषभ, मिथुन और कन्या वाले ले सकते हैं। इतना ही नहीं, ये गोचर मकर वालों के लिए कई गुना लाभ देने वाला है, कुंभ वालों को भी कई गुना लाभ देने वाला है, मीन वालों के लिए भी आर्थिक और धार्मिक पक्ष मजबूत करने वाला है। एजुकेशन और नौकरी के फायदे मीन वालों को भी ज्यादा मिलेंगे। और इस दौरान मेष, वृश्चिक, तुला, धनु और सिंह के साथ कर्क वालों को बचा करके अपने आप को रखना चाहिए। ये मैंने एक साथ ही सभी राशि के लिए एक साथ राशिफल तैयार करके बताया। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।